हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, आज के दिन का आखिरी वीडियो है, राइट। एंड यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक पर्टिकुलर सेक्टर के बारे में, एक अच्छा खासा न्यूज़ यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रहा है। एंड ये न्यूज़ का प्रेडिक्शन मैंने इससे पहले भी किया था। हालांकि अगर देखा जाए प्रेडिक्शन जो किया वो बिल्कुल सही निकला, बट स्टॉक का प्रेडिक्शन करने की जो बात आई थी वहाँ पे गलत मैं बोल सकता हूँ अपने आप को, क्योंकि जो स्टॉक मैंने बेचा था वो उसके हायर लेवल पे फिलहाल अभी भी चलते हुए देखने को मिल रहा है। सो एनीवेज पूरी न्यूज़ देख लेंगे यहाँ पे, एंड उसके बाद क्या करना है जो मुझे लगता है वो मैं आपके सामने रखूँगा। जो चीज़ें अच्छी लगती है आप लोग उसको फॉलो कर सकते हो, बाकी अगर आप चाहो तो इग्नोर भी कर सकते हो। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। Stock market classes करके भी एक मेरा चैनल है, उसको भी सब्सक्राइब कर लेना, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों आ चुके हैं नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर, एंड यहाँ पे अगर आप लोग खबर देखोगे फटाफट हम लोग यहाँ पे ओवरव्यू ही देखेंगे। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ऑफिशियली न्यूज़ हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुकी है कि जो डिमांड है, किसकी डिमांड, एयर ट्रैवल की। सो दोस्तों यहाँ पे हम लोग को फेब मंथ की अगर हम लोग बात करें कंपैरिजन के हिसाब से तो 75% की गिरावट देखने को यहाँ पे मिली है। हाँ, मुझे पता है कि कोविड के चलते हम लोग ये कंपैरिजन करते हुए देखने को मिल रहा है, बट स्टिल 75% मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो, पहले 100 एंड अभी 75, मतलब कितना बड़ा गैप है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये नेगेटिव एयर पैसेंजर का जो डिमांड है, जो ट्रेंड हम लोग को चलते हुए देखने को मिल रहा है, वो कंटिन्यू यहाँ पे रहने वाला है। एंड ये सिर्फ इंडिया की बात नहीं है, पूरे ग्लोबली हम लोगों को ये दिक्कतें यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। सो ये यही इसी न्यूज़ का प्रेडिक्शन मैंने इससे पहले भी किया था, जो कि हम लोग को देखने को मिल रहा है कि ये जो कोविड का प्रॉब्लम है वो सिर्फ इंडिया का नहीं है, ये पूरी दुनिया का प्रॉब्लम है। कहीं पे भी कोविड अगर बढ़ जाता है for example X Y Z country में, तो ऑब्वियसली वहाँ से आने वाली फ़्लाइट्स के ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगाए जाएंगे या फिर कंप्लीट बंद भी किया जा सकता है, जो कि हम लोगों के हिसाब से भी देखने को बहुत बार मिल चुका है। सो इसका जो परिणाम है ऑब्वियसली कौन से कंपनीज के ऊपर होने वाला है। सो जो एयर एयरलाइंस वाली जो कंपनी रहती है, राइट, एविएशन सेक्टर वाली कंपनियां, इनके ऊपर यहाँ पे आने वाला है। सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, आई ए टी ए ने ही ये डेटा यहाँ पे बोला है, international passenger traffic down by 89% in Feb month and there is no sign of recovery. बहुत बहुत ही आसान भाषा है, कोई रिकवरी की उम्मीद हो ही नहीं सकती दोस्तों। ऑब्वियसली देखिए छोटा मोटा जंप हम लोग कह सकते हैं, कोई बड़ा देखिए कोई स्टॉक अगर गिर जाता है फॉर एग्जांपल ऐसे ही इसमें, तो ऐसी छोटी सी बोलते हैं ना डेड कैट बाउंस, थोड़ी सी जंप आ सकती है, बट इस लेवल पे जाना फिलहाल एयरलाइंस कंपनीज का बहुत ही ज़्यादा मुश्किल लग रहा है। समवेयर अराउंड मुझे ऐसा लगता है कि इसके लिए पाँच से छः साल भी लग सकता है। मैं डिमांड के हिसाब से बात कर रहा हूँ। सो ऑब्वियसली एयरलाइंस से जुड़ी हुई जितनी भी कंपनी है, एंड अगर मैं बात करूँ देखिए इंडियन मार्केट के हिसाब से एयरलाइंस से जुड़ी हुई चार ही कंपनी मोटा मोटी हम लोग को देखने को मिल जाती है, जिसका नाम आप लोगों को सा, के सामने है। एक है InterGlobe, SpiceJet, Jet Airways and Global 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 Vectra. So इन चार कंपनीज की बात होने वाली है एंड बहुत ही आसान है इन चार में से किसी को भी चुनना। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग ग्लोबल वेक्ट्रा की बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये कंपनी चालीस रुपये की है एंड मैक्सिमम चार्ट पैटर्न अगर हम लोग देखते हैं, क्योंकि हमारे जो सेवन पैरामीटर्स हम लोग चेक करते हैं उसमें से पहला पैरामीटर ही आधे खराब स्टॉक को उड़ा देता है। एंड ग्लोबल वेक्ट्रा की मैं बात करूँ तो ये देख लेना, ये तो कोविड के पहले से ही डाउन है, राइट। तो इस कंपनी के बारे में हम लोग सोच भी नहीं सकते, राइट। कोई फंडामेंटल टेक्निकल की कोई बात ही नहीं आती, स्किप कर लेते हैं। जेट एयरवेज सेम उसी बिरादरी का है, यहाँ पे बीच बीच में न्यूज़ आती रहती कि वापस उड़ेगा करके, बट उसके लिए टाइम लग जाएगा, तो ये देख लेना, ये भी फिलहाल नीचे ही है। सो इसके बारे में भी फिलहाल हम लोग नहीं सोच सकते। तो ये दोनों कंपनी ऑलरेडी देखा जाए तो ज़मीन पे ही है, चाहे वो कोविड हो या ना हो, राइट। देन अगर हम लोग बात करें जहाँ पे थोड़ी सी उम्मीद है वो है spice jet. And spice jet बहुत सारे लोगों को पसंद भी आता है। एक खबर है आरजे के portfolio में ये स्टॉक हम लोग को देखने को मिलता है। एंड देन देखा जाए तो सस्ता भी है, तो इसलिए बहुत सारे लोग इसमें जंप कर लेते हैं। बट अगर स्पाइस जेट की भी बात करें, एनएससी के हिसाब से मतलब 2019 में ही शुरुआत हुई थी, उसके हिसाब से अगर हम लोग देखें तो अभी तक ये कंपनी नीचे ही देखने को मिल रही है। एंड मैं याद दिलाना चाहूँगा, कोविड तो हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला, उससे पहले भी ये कंपनी नीचे ही परफॉर्म करते हुए देखने को मिल रही थी। सो स्पाइस जेट भी देखा जाए तो इतना कुछ स्पाइसी स्टॉक नहीं है, अच्छा खासा परफॉर्मेंस अभी तक यहाँ पे नहीं दे रहा है। एंड अगर हम लोग बात करें कंपनी के रेवेन्यू की, तो वो भी आप लोग देख सकते हैं, कंपनी का रेवेन्यू रिकवर तो हो रहा है थोड़ा, बट ये देख लेना, ये गैप हम लोगों को बताता है कि कंपनी अभी भी मतलब आधे दाम पे यहाँ पे चल रही है। रेवेन्यू के हिसाब से बात करें या फिर प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट में मतलब प्रॉफिट शब्द ही नहीं आना चाहिए यहाँ पे, तो लॉस की बात होती है। 66 करोड़ का लॉस फिलहाल स्पाइस जेट यहाँ पे दिखा रहा है। हालांकि कंपनी रिकवर तो कर रही है लॉस में, बट क्यों ऐसे कंपनी में जाना जहाँ पे इतने सारे Stocks अवेलेबल है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, कोविड के चलते ऐसे बिजनेसेस में क्यों पैसा लगाना है जहाँ पे उसी की जो बड़ी बॉडी है वहाँ पे आके बताती है, डेटा हमारे सामने रखती है कि रिकवरी के लिए भी फिलहाल हम लोग कोई भी एक्सपेक्टेशन ना रखें। सो, यही मैं बात कहना चाहूँगा रिटेल इन्वेस्टर को कि ढेरों सारे Stocks अवेलेबल है, बट अननेसेसरली ऐसे सेक्टर में क्यों जाना जहाँ पे इतने सारे क्वेश्चन मार्क्स है, डाउट है, अनसर्टिनिटीज है, कंट्रोवर्सी, बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है। सो, इतना ही कहना चाहूँगा कि ऐसे स्टॉक से आप लोग चाहो तो दूर रह सकते हो, मैंने वर्ड यूज़ किया, चाहो तो आप चाहो तो निवेश भी कर सकते हो, आपकी मर्जी। देन नाइन्थ अप्रैल की अगर मैं बात करूँ, 35% की डिलीवरीज देखने को मिल रही है। इसके पहले भी मैंने इससे रिलेटेड वीडियो बनाया था जब ये 100 के आसपास गया था कि यहाँ पे वैक्सीन ट्रैवलिंग का जो काम है, राइट, वो यहाँ पे स्पाइस जेट यहाँ पे करने वाला है। बट सेम मैंने चीज़ तभी भी बताई थी कि वैक्सीन से रिलेटेड मतलब जो लेके आना, ये कोई उनका कोर business नहीं है, उनका कोर business है पैसेंजर की रिलेटेड ये फ्लाइट्स उड़ाते हैं, वो उनका कोर business है, राइट। उससे थोड़ा बहुत फ़ायदा उनको ज़रूर होगा, बट पैसेंजर जब तक लौट कर नहीं आते तब तक एयरलाइंस कंपनी की हालत ख़राब ही रहने वाली है। देन अगर हम लोग बात करें आखिरी कोई कंपनी है, अभी इस सेक्टर की बात करूँ, ये सेक्टर कोई वर्स्ट नहीं है, बट अभी ये कोविड के चलते वर्स्ट बन चुका है, आप लोगों को भी पता है। बट वर्स्ट में अगर कोई बेस्ट है तो वो अभी इंटरग्लोब एविएशन ही है। जैसे मैंने कहा था मेरी स्टडी तो सही गई, बट इस स्टॉक के चलते जो प्रेडिक्शन था मैं 1400 के आसपास इसमें एग्जिट कर चुका हूँ। इसी नॉलेज के चलते आप मेरे पुराने वीडियोस भी देख सकते हो जहाँ पे मैंने कहा था कि मैं एग्जिट ले रहा हूँ 1400, क्योंकि रीज़न यही था कि कोविड के चलते एयरलाइंस कंपनी अच्छा खासा business नहीं कर पा रही है, जो कि एक्चुअल में नहीं कर पा रही है। बट स्टिल शायद से हम लोग कह सकते हैं कि इस कंपनी को मोनोपोली के कारण यहाँ पे हम लोगों को शेयर में जंप देखने को मिल रहा है। हालांकि क्या सर आप वापस निवेश करोगे? नहीं, मैं अभी भी इसमें रेडी नहीं हूँ निवेश करने से रिलेटेड। आप देख सकते हैं मैक्सिमम चार्ट पैटर्न बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल फिलहाल हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो इंटरग्लोब एविएशन कंपनी खराब नहीं, अभी क्या करे, सिचुएशन ही खराब है। जैसे मैं बोलता हूँ ना क्रिकेट का एग्जाम्पल, विराट कोहली रोहित शर्मा अच्छे बैट्समैन है, बट कोविड के चलते मैच ही नहीं हुआ तो फिर वो रन बनेंगे कहाँ पे। तो ऐसे सिचुएशन इस कंपनी की भी यहाँ पे हो चुकी है। सो अगर आपको जाना ही है एविएशन के लिए तो इन चार में से इंटरग्लोब के लिए आप लोग जा सकते हो। बट जैसे मैंने आपको बताया ना कि ऐसे स्ट्रगलिंग वाले सेक्टर में एंटर करना रिस्की हो सकता है। 24% के आसपास डिलीवरी देखने को मिल रहा है, रफली बात करो। एंड ये देखिए इस कंपनी का भी डेटा, रेवेन्यू की बात करें तो ज़रूर कमबैक किया है, बट अभी तक जो साल भर का जो परफॉर्मेंस था वो कमबैक नहीं हो रहा है। एंड अगर हम लोग बात करें कंपनी, आप देख सकते हैं 620 करोड़ के लॉस में भी है, जो कि हम लोग को पहले कुछ समय पहले, एक साल पहले 500 करोड़ के आसपास के प्रॉफिट में देखने को मिल रही थी। सो लॉस में है कंपनी, हम लोग ज़रूर कह सकते हैं। business भी अच्छा यहाँ पे नहीं हो रहा है, सरकार ज़रूर मदद कर रही है, अलग-अलग इंसेंटिव प्रोवाइड कर रही है, राइट। जो एयर रेस्ट्रिक्शन वाला जो ट्रैफिक वाला एरिया था वो हटा के जो फ्यूल में सेविंग हो सकती थी, ऐसे ऐसे बहुत सारे इंसेंटिव अलग-अलग यहाँ पे इनडायरेक्टली दे रहे हैं। बट ओवरऑल अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ तो स्टडी के हिसाब से ज़रूर मैं ऐसे Stocks को यहाँ पे इग्नोर ही करना पसंद करने वाला हूँ। सो वीडियो क्लोज करते वक्त यही कहना चाहूँगा, एयरलाइन से रिलेटेड ये चार ही कंपनीज है, बट अगेन कहना चाहूँगा इसको कट कर लो, इसको भी कट कर लो। स्पाइस जेट एंड इंटरग्लोब ये फिलहाल जिंदा कंपनी आप ऐसा भी बोल सकते हो, इसमें भी स्पाइस जेट स्ट्रगल बहुत ज़्यादा कर रही है। इंडिगो अगर आप चाहो तो, मतलब बोलते हैं ना, अगर आपको करना ही है तो ही आप इसके इसमें जा सकते हो। अगर मैं अपने हिसाब से बात करूँ, ऑब्वियसली मैं ऑलरेडी इग्नोर कर चुका हूँ पीवीआर, आइनॉक्स, उसी के साथ साथ इंडिगो, ये एक ही टाइम पे 1400 दोनों के दोनों, पीवीआर भी 1400, वो भी 1400, एग्जैक्टली प्राइस याद है तो ऑलरेडी निकल चुका हूँ। पीवीआर हालांकि सही लाइन में जाते हुए देखने को मिल रहा है जैसे प्रेडिक्ट किया था। इंडिगो की बात करें तो अभी तक देखा जाए तो 1400 के वो ऊपर ही है, बट स्टिल अभी तक कोई भी मैं कमबैक नहीं करूंगा जब तक मैं बोलता हूँ ना, जो फंडामेंटल एनालिसिस हमेशा रिजल्ट हम लोगों को जब तक देखने को नहीं मिलते तब तक हम लोग किसी भी चीज़ के ऊपर भरोसा यूजुअली नहीं रखते। या फिर अगर मैं बात भी करूँ तो इंडिगो के हिसाब से तो और भी दिक्कतें हम लोग को फ्यूचर में भी यहाँ पे देखने को भी मिल सकती है। इंडिगो नहीं, चारों कंपनीज की यहाँ पे बात करी, बट मैंने जैसे आप लोगों को जो पॉइंट बोला इसको याद रखना कि बोलते हैं ना कि सर क्यों नहीं जा सकते। देखिए अगर आपको जाना है तो जाओ, बट मार्केट में इतने सारे Stocks है ना, इतने सेक्टर अच्छा कर रहा है, आईटी अच्छा कर रहा है, फार्मा कर रहा है, एफएमसीजी कर रहा है, ऑटो रिकवर हो रहा है, राइट। सो ऐसे इसमें जाने से मतलब जाना चाहिए आप लोगों ने, ना कि ऐसे सेक्टर में जहाँ पे अगर आपके पास पूंजी बहुत ही ज़्यादा है तब आप लोग रिस्क ले सकते हो। आप लोगों ने देखा होगा जो बहुत बड़े-बड़े इन्वेस्टर है, आरजे जैसे इन्वेस्टर कभी-कभी पेनी स्टॉक में भी लगा देते हैं, मतलब डीएचएफएल में उन्होंने लगाया था, उसके बाद जेपी एसोसिएट में उन्होंने लगाया था। क्यों लगाया था? ऑब्वियसली उनके पास इतना पैसा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। डीएचएफएल में उनका 100 करोड़ उड़ गया, कुछ, कुछ बड़ी बात नहीं उन लोगों के लिए। सो ऐसे अगर आपके पास ऑलरेडी portfolio रेडी है आप लोगों का एंड आप लोग चाहते हो कि एयरलाइन वाला भी मेरे पास चाहिए तो आप जा सकते हो। बट अगर तक अभी तक आपका कोई portfolio में रेडी नहीं है एंड आप लोग मेन Stocks को सिलेक्ट करने के बजाय ऐसे स्टॉक में जाना चाहते हो जहाँ पे स्ट्रगल बहुत ज़्यादा है, सो थोड़ा सा गलत जा सकते हो, ऐसा मेरा पर्सनल स्टडी कहता है। सो इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, इन Stocks में और भी आगे दिक्कतें यहाँ पे आ सकती है। इंडिगो एक ही स्टॉक यहाँ पे जिंदा नजर आ रहा है, बाकी तीन को तो आप लोग इग्नोर करके ही चलोगे तो भी चलेगा। छोटे मोटे जंप आते रहेंगे, वो सत्तर है, हंड्रेड जा सकता है, वन ट्वेंटी जा सकता है, वापस नीचे आ सकता है, बट वो हमारा मकसद नहीं है। हमारा मकसद ये है कि अगर मार्केट में गिरावट आ गई बड़ी तो क्या ये स्टॉक में लोग पैसा लगाएंगे? तो आपको भी पता है चांसेस बहुत ही कम है। लगाएंगे तो शायद से इंडिगो के और वो जा सकते हैं, बट उसकी भी संभावना बहुत ही ज़्यादा कम नज़र आती है। सो जितने भी पॉसिबिलिटी वाली बातें थी वो भी मैंने आपको यहाँ पे बता दी है। सो आई आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।